Guys, welcome to all of you learn with me. स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel learn with me में। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ इसे SUBSCRIBE कर लीजिएगा, और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। आज हम पढ़ने वाले हैं Order और Ranking का Part-2। मैंने पिछले वीडियो में आपको Part-1 बताया था जिसमें हमने कुछ बेसिक बातें डिस्कस की थी और क्या किया था, कुछ क्वेश्चन सॉल्व किया था। अगर आपने अभी तक इस वीडियो को नहीं देखा है तो प्लीज़ उसे जाकर देख लीजिएगा। आज हम Part-2 में पढ़ेंगे इन्हीं क्वेश्चन से रिलेटेड एक क्वेश्चन पढ़ेंगे और कुछ नए क्वेश्चन सीखेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, हम हमारा पहले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ये रहा पहला क्वेश्चन, हिंदी इंग्लिश दोनों पे है, आपको जिस लैंग्वेज पे ईजी लगे आप उस पर समझने की कोशिश कीजिएगा। अब ये क्या बोल रहा है, A is seven to the left of B. A क्या है, बी के बाएं सातवां है, ठीक है। हु सीट, अब हु किसके लिए यूज़ हो गया, बी के लिए। मैंने बताया था हु किसके लिए यूज़ होता है, जो कि हु के पहले लिखा रहता है, तो मतलब बी आ गया, ठीक है। B sit second to the right of C, B क्या है, सी के सेकंड राइट पे है, ठीक है। फिर यूज़ हो गया हु, मतलब हु किसके लिए यूज़ हो गया, सी के लिए। सी क्या है, 29 है, कहाँ से, लेफ्ट से, ठीक है। अब क्या करेंगे, हम डायग्राम बनाने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो चलिए डायग्राम बनाते हैं। जैसा जैसा बोल रहा है हम वैसा वैसा करते जाएंगे। ये लेफ्ट आ गया, ये क्या आ गया, राइट आ गया। इन अ रो बोला था तो हम एक रो ले लिए, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, बी के सेवेंथ लेफ्ट पे, मतलब बी मान लो यहाँ पे है कहीं पे, उसके सेवेंथ लेफ्ट पे 1 2 3 4 5 6 और ये 7, सेवेंथ लेफ्ट पे कौन है, ए है, ठीक है, ए ले लिए। अब क्या बोल रहा है, हु सिट्स, मतलब जो क्या है सी के सेकंड राइट पे, मतलब बाएं से दाएं से दूसरा है, ठीक है, दाएं से दूसरा है, कौन दूसरा है, दाएं से सी, जो किसके लिए यूज़ है यहाँ पे, बी के लिए, ठीक है। बी क्या है, सीट कर रहा है, मतलब बैठा हुआ है। बी कहाँ बैठा है, सी के सेकंड राइट पे, तो सी के ये सी लेंगे, ये फर्स्ट राइट आ गया, ये क्या आ गया, सेकंड राइट आ गया, ठीक है। अगर मैं बी की इस तरफ लेती तो ये बी का राइट हो जाता, जबकि मुझे किसका राइट लेना है, सी का राइट लेना है, ठीक है। ऐसे कैसे समझ आया, ये क्या बोल रहा है, B sit second to the right of C, C के सी ले लिया, सी के एक और दूसरे राइट पे कौन बैठा है, बी बैठा है, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, सी क्या है, ट्वेंटी नाइन्थ है, कहाँ से, लेफ्ट से, ये आ गया ट्वेंटी नाइन्थ आ गया, ठीक है। एक मिनट, ये क्या आ गया, ट्वेंटी नाइन्थ आ गया, ठीक है। सी क्या आ गया मेरा, ट्वेंटी नाइन्थ आ गया, किस तरफ से आया, लेफ्ट से आया, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, D sit exactly between E और एफ, डी ई और एफ के ठीक बीच में बैठा है, तो डी मान लो यहाँ पे बैठा है, ई इधर रहेगा तो एफ इधर आ जाएगा, एफ इधर रहेगा तो ई इधर आ जाएगा, ठीक है।
अब क्या बोल रहा है, F sit second left of G. F क्या यहाँ बैठा हुआ है, जी के सेकेंड लेफ्ट पे। एफ मान लो यहाँ पे है, अब जी इधर पे आएगा जब तो उसका लेफ्ट हो जाएगा, तो क्या ले लूँगी मैं, जी के एक बंदा कोई यहाँ पे बैठा होगा उसके सेकेंड लेफ्ट पे कौन बैठा है, एफ बैठा है, ठीक है। अभी क्या बोल रहा है, हु सीट्स। अब हु किसके लिए यूज़ हो गया, जी के लिए। जी क्या है, नाइन्थ राइट है डी के, डी के नाइन्थ राइट पे है, मतलब एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, डी के राइट पे है, मतलब डी का राइट आ गया इस तरफ, राइट है, इस तरफ क्या है, लेफ्ट है, ठीक है। तो डी के राइट पे आ गया, कितने राइट पे है डी के, नाइन्थ राइट पे है, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नाइन्थ राइट पे कौन आ गया, जी आ गया, बिल्कुल सही जा रहे हैं अभी तक हम। अब क्या बोल रहा है, G sits nine to the right of D, D के नाइन्थ राइट पे जी है, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, eighty six from the right, G क्या है, एटी सिक्स है, कहाँ से, राइट के, ठीक है। जी क्या है, एटी सिक्स आएगा, राइट से लिख लिया मैंने। अब क्या बोल रहा है, E sit second right of H, ठीक है। और क्या बोल रहा है, हु सीट्स, मतलब एच, एच कहाँ बैठा है, सी के एग्जैक्टली लेफ्ट। अब सी ये रहा, सी के एग्जैक्टली लेफ्ट मतलब जस्ट लेफ्ट पे, ठीक है। कौन आ गया, एच आ गया, जस्ट लेफ्ट पे कौन आ गया, एच आ गया। अब मैं क्या करूँगी, इतना तो मुझे पता चल गया सी के जस्ट लेफ्ट पे एच है, और एच के सेकेंड राइट पे कौन बैठा है, ई बैठा है, क्योंकि लिखा हुआ है E sit second to the right of H. H के एक और ये दो, दूसरे राइट पे कौन बैठा है, ई बैठा है। अब मैं क्या करूँगी, मुझे पता है डी है एफ है, डी है और एफ है, डी के बाद एफ आ गया तो ई डेफिनेटली किधर आएगा, इधर आएगा, ठीक है। ऐसा मेरा डायग्राम बनेगा ई डी एफ, क्योंकि डी के बाद एफ इधर से मुझे पता चल रहा है, तो इस तरफ क्या आ जाएगा, ई आ जाएगा। ई ये रहा मेरा, ठीक है। और ठीक बीच में बैठा है डी, ई और एफ के, तो डी और एफ में जितने लोग हैं उतने ही ई और एफ में भी रहेंगे। क्या कह रहा है ये, इसका कहने का मतलब ये है कि मान लो डी और एफ में अगर दो लोग हैं तो ई और एफ में भी दो लोग रहेंगे, पर यहाँ पे दो हैं क्या, नहीं, यहाँ पे कितने हैं डी और एफ में, एक दो तीन चार पाँच छः लोग हैं। डी और एफ में जब छः लोग हैं तो ई और डी में भी कितने लोग हो जाएंगे, छः लोग। तो अब मैं ई और डी का ड्रॉ कर लूँगी। ई यहाँ पे है, एक दो तीन चार पाँच छः लोग, ठीक। सातवां कौन आ गया मेरा, डी आ गया। फिर एक दो तीन चार पाँच छः, सातवां कौन आ गया मेरा, एफ। फिर एक छोड़ के यहाँ पे कौन आ गया, जी, ठीक है। इतनी बात आई समझ में। इस डायग्राम से हमने क्या निकाल लिया, इस डायग्राम से हमने ये सब निकाल लिया, ठीक है।
डी पता है, डी क्या है, एग्जैक्टली बिटवीन ई और एफ, तो डी के इस तरफ एफ है राइट तरफ, तो लेफ्ट तरफ डेफिनेटली ई रहेगा, ठीक है। और डी और एफ में जितने लोग हैं उतने लोग ई और डी में रहेंगे। इतनी बातें क्लियर है आप लोगों को। तो चलिए अब हम बढ़ते हैं हमारे आगे की तरफ। क्या लिखा है आगे और, जी क्या है, एटी सिक्स है, ठीक है। जी क्या है, राइट से, एक मिनट हाँ इसे हटा लेती हूँ मैं। जी क्या है, एटी सिक्स है, किधर से, राइट से, ठीक है। अब चेक करती हूँ, सारी इन्फॉर्मेशन हो गई हमारी। ए सेवन्थ लेफ्ट है बी के, बी के सेवन्थ लेफ्ट पे ए है, ठीक है, ये बी है, बी के सेवन्थ लेफ्ट पे ए आ गया। बी क्या है, सेकंड राइट है सी के, सी के सेकंड राइट पे है बी आ गया, ठीक है। और क्या बोल रहा है, ट्वेंटी नाइन लेफ्ट है, मतलब सी क्या आ गया, लेफ्ट से ट्वेंटी नाइन आ गया। डी एग्जैक्टली बिटवीन ई और एफ, डी एग्जैक्टली बिटवीन है एफ के और ई के आ गया, ठीक है, ये डी रहा। और क्या बोल रहा है, F sit second left of G, G के एक दो सेकेंड लेफ्ट पे कौन है, एफ है, बिल्कुल सही है। और क्या बोल रहा है, who sits nine to the right of D, D के नाइन्थ पे कौन आ गया, जी आ गया, बिल्कुल सही है। जी क्या है, एटी सिक्स है, कहाँ से, राइट से, बिल्कुल सही है। E sit second right of H, E क्या है, सेकेंड राइट है एच के, एच का ये फर्स्ट राइट, ये क्या हो गया, सेकेंड राइट, सही है। और क्या बोल रहा है, H sit exactly left of C, बिल्कुल ये डायग्राम हमारा बन चुका है। अब हम क्या करेंगे, इस डायग्राम से हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं हम हमारे पहले क्वेश्चन की तरफ। पहला क्वेश्चन ये रहा आप लोगों के सामने, ठीक है। इसे मैं लिख लेती हूँ ट्वेंटी नाइन, ठीक है, लेफ्ट से। तो ये रहा क्वेश्चन आप लोग के सामने। सबसे पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, what is the position of A from the right. दाएं साइड से ए का स्थान क्या है, ए कौन से नंबर पे है, कहाँ से पूछ रहा है ये, इस साइड से पूछ रहा है, ठीक है। कि लेफ्ट साइड से ट्वेंटी नाइन है मुझे पता है, ये राइट साइड से एटी सिक्स है, ठीक है। तो eighty seven, eighty eight, eighty nine, ninety, ninety one, ninety two, ninety three, ninety four, ninety five, ninety six, ninety seven, ninety eight, ninety nine, hundred, hundred के बाद ये one hundred one, one hundred two, ये क्या आ गया राइट साइड से वन हंड्रेड थ्री है ना। छियासी था ये, सत्तासी, अट्ठासी, नवासी, नब्बे, इक्यानवे, बयानवे, तिरानवे, चौरानवे, पंचानवे, छियानवे, संतानवे, अंठानवे, निन्यानवे, सौ, एक, दो, तीन, ये आ गया चार, पाँच, छः, सात, आठ। तो इसका रैंक कितना आ गया राइट साइड से एक सौ आठ, ठीक है, इसका एक सौ तीन राइट साइड से, ठीक है। तो कौन सा नंबर आ जाएगा मेरा, ये एक सौ आठ क्या हो जाएगा मेरा आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब क्या करूँगी मैं, अब दूसरा क्वेश्चन क्या बोल रहा है, how many persons are there between A और जी, ए और जी के बीच में कितने लोग बैठे हैं। तो ए ये रहा, जी ये रहा। अब हम देख लेते हैं ए और जी के बीच में कितने लोग बैठे हैं, ठीक है।
तो काउंट करते हैं अब हम। ए ये रहा एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस। कितने लोग बैठे हैं? इक्कीस लोग। ए और जी के बीच में कितने लोग बैठे हैं? इक्कीस लोग। तो जहाँ भी ऑप्शन पे मुझे ट्वेंटी वन दिखेगा उसे मैं टिक कर दूंगी, वही मेरा आंसर होगा। ठीक है, अब हम बढ़ते हैं हमारे तीसरे क्वेश्चन की तरफ। तीसरा क्वेश्चन क्या बोल रहा है? Total number of persons in the row, person में टोटल कितने लोग हैं। ठीक है, तो ये इसका लेफ्ट और राइट दो, सी का मुझे पता है लेफ्ट कितना है ट्वेंटी नाइन है, राइट कितना है वन ज़ीरो थ्री है। ठीक है, तो दोनों को ऐड कर लेंगे, नौ और तीन बारह की दो, हंसी लाई एक, दो और एक तीन और ये एक। ठीक है, और इसमें से वन माइनस कर देंगे, सी को दो बार ले लिया क्योंकि हमने, तो कितना हो जाएगा वन थर्टी टू में से माइनस वन गया, एक सौ बत्तीस में से एक गया एक सौ इकतीस। तो कितने लोग हैं टोटल हमारे? एक सौ इकतीस लोग हैं। ठीक है, टोटल रो में कितने लोग हैं हमारे? वन थर्टी वन। ये क्या हो जाएगा हमारा आंसर हो जाएगा। अब हम बढ़ते हैं हमारे चौथे क्वेश्चन की तरफ। चौथा क्वेश्चन क्या लिखा है? What is the position of C from the right. तो सी का आप देख ही सकते हैं यहाँ पे सी का लेफ्ट से ट्वेंटी नाइन है और राइट से वन ज़ीरो थ्री है। ठीक है, तो आंसर कितना आ जाएगा? वन ज़ीरो थ्री आंसर हो जाएगा। आई होप सो कि ये आप लोगों को समझ आया होगा। जो जो क्वेश्चन पे लिखा था हमने सिर्फ वैसा ही किया है। मुझे उम्मीद है कि अगर इस टाइप का क्वेश्चन एग्जाम में आता है तो आप इसे सॉल्व कर लेंगे। ठीक है, अब इसमें कोई भी डाउट नहीं होगा। तो चलिए अब हम बढ़ते हैं एक नए टाइप के क्वेश्चन की तरफ। तो नया क्वेश्चन ये रहा आप लोगों के सामने। क्या लिखा है? In a row Jay is twenty nine from the left. एक रो में जय क्या है? ट्वेंटी नाइन है, कहाँ से? लेफ्ट से। ठीक है, और वीरू, जय और वीरू दो लोग हैं। ठीक है, वीरू क्या है? राइट साइड से कितने नंबर पे है? एटी सिक्स नंबर पे है। ठीक है, और क्या बोल रहा है? When they are interchange their position. अभी क्या करते हैं, ये दोनों जय और वीरू अपनी अपनी जगह बदल लेते हैं, मतलब जय की जगह पे वीरू चला जाता है और वीरू की जगह पे जय चला जाता है। ठीक है, तो क्या होता है जब वो बदल लेते हैं तो जय राइट लेफ्ट साइड से कितना हो जाता है? फिफ्टी सेवन हो जाता है। ठीक है, अब क्या बोल रहा है? वीरू की पोजीशन पूछ रहा है कहाँ से? राइट से। ठीक है, तो अब हम इसे कैसे सॉल्व करेंगे? सबसे पहले मैं आप लोगों को बेसिक बताऊंगी, उसके बाद मैं इसकी आप लोगों को एक ट्रिक बताऊंगी। ठीक है, तो बेसिक से भी सॉल्व करना सीखेंगे और ट्रिक से भी सॉल्व करना सीखेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं हम हमारे बेसिक की तरफ। सबसे पहले एक डायग्राम ड्रॉ हो जाएगा। ठीक है, अब बोल रहा है लेफ़्ट से ट्वेंटी नाइन, लेफ़्ट से मान लो यहाँ पे है जय, ये है ट्वेंटी नाइन नंबर पे, और राइट पे है यहाँ से वीरू, ये है एटी सिक्स नंबर पे। ये तो रहा एक चीज़ मुझे समझ आ गई, पर एक डायग्राम तो ऐसा और एक डायग्राम ऐसा भी बन सकता है। ये रहा हमारा ऐसे, मैंने बोला जय है यहाँ पे, एक मिनट, हाँ मैंने बोला जय है यहाँ पे लेफ़्ट से ट्वेंटी नाइन। एक ओवरलैप वाला केस बन जाता है जब ऐसा भी तो हो सकता है कि वीरू जो है वो कहाँ आ जाए, इधर आ जाए वीरू, ठीक है। वीरू कितने नंबर पे आ जाए, एटी सिक्स नंबर पे, ऐसा भी हो सकता है। इधर से जब ये ट्वेंटी नाइन है तो इधर से ये एटी सिक्स हो सकता है और ऐसा भी हो सकता है, ठीक है। दो टाइप का हमारा इसमें डायग्राम बन जाएगा, ठीक है। तो हमने बना लिया ये। अब क्या हो सकता है, ये दोनों दो हो गए, अब दोनों क्या करते हैं, इंटरचेंज कर लेते हैं, मतलब जय की जगह पे वीरू आ जाएगा और वीरू की जगह पे जय आ जाएगा। अगर मैं इस डायग्राम में देखूँ अपने, तो जय को जब मैं, ये जय वन है मान लो, यहाँ पे जय टू आ गया, ठीक है। तो इसकी क्या हो जाएगी, लेफ़्ट से पोजीशन कितनी आ गई, फिफ्टी सेवन आ गई, ठीक है। ये लेफ़्ट से पोजीशन कितनी आ गई इसकी, फिफ्टी सेवन आ गई। अब इसमें पूछा क्या है, राइट से वीरू की पोजीशन। अब वीरू यहाँ पे, ये वीरू वन है तो ये वीरू टू हो गया, वीरू यहाँ पे आ गया। अब वीरू की पोजीशन पूछ रहा है तो मैं कैसे बताऊंगी, मुझे पता है यहाँ पे वीरू है, अब यहाँ पे कौन आ गया है, जय आ गया है, ठीक है। यहाँ पे जय आ गया और जय का अब लेफ़्ट साइड से कितना हो गया, फिफ्टी सेवन हो गया, और राइट साइड से कितना था, ये एटी सिक्स नंबर पे था, ठीक है। अब मुझे इस पोजीशन को ध्यान देना है, नाम को नहीं ध्यान देना है, ठीक है। इस पोजीशन पे कोई भी बैठा रहे, लेफ़्ट साइड से इसका नंबर है फिफ्टी सेवन और राइट साइड से इसका नंबर है एटी सिक्स, ठीक है। आप यहाँ पे इस जगह पे आप बैठे हुए हैं, इस जगह पे जब आप बैठे हैं तो आप राइट से एटी सिक्स नंबर पे होते हैं, ठीक है। आपकी जगह पे आपकी कोई दोस्त आ गई, आपका कोई दोस्त आ गया, वो यहाँ पे बैठ जाता है तो वो क्या हो जाता है, लेफ़्ट से, मतलब इस जगह पे लेफ़्ट से नंबर इतना है और राइट से नंबर इतना है, तो मैं लेफ़्ट राइट माइनस वन करके क्या निकाल लूँगी, टोटल निकाल लूँगी, ठीक है। तो छः और सात तेरह की तीन, हंसी लाई एक, आठ पाँच तेरह और एक चौदह, एक सौ तिरालीस में से एक गया, टोटल कितने बंदे आ गए, एक सौ बयालीस, ठीक है। टोटल कितने बंदे आ गए मेरे, एक सौ बयालीस, टोटल एक सौ बयालीस आ गए। अब जब टोटल एक सौ बयालीस है तो वीरू की जब ये बदल गए, जब ये बदल गए मतलब वीरू यहाँ पे आ गया, ठीक है। आप जब यहाँ पे थे, अब आप यहाँ पे आ गए अपनी दोस्त की जगह पे, तो ये क्या पूछ रहा है कि इसकी राइट साइड से पोजीशन कितनी है, तो टोटल इतने लोग हैं, लेफ़्ट साइड से पता है ट्वेंटी नाइन है, तो राइट साइड से मैं कैसे निकालूंगी, ये one forty two is equal to left plus right minus one, तो left plus right minus one, तो लेफ़्ट पे कितना है ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइन में से वन क्या ट्वेंटी एट प्लस राइट। अब जब ट्वेंटी एट माइनस कर दूंगी तो क्या निकल जाएगा, ग्यारह में से आठ गया तीन और चार में से तीन गया एक और ये एक, तो आंसर कितना आ गया एक सौ तेरह, ठीक है। एक मिनट, ये वन फोर्टी टू था, हमने वन फोर्टी वन लिख लिया है, ये वन फोर्टी टू था, ठीक है। बारह में से आठ गया चार, ये कितना आ गया वन वन फोर, ठीक है। इसका आंसर कितना आ जाएगा वन वन फोर। अब ये तो मैंने बना लिया इससे, ठीक है। अब अगर इस दूसरे डायग्राम को मैं देखूं तो मैं कैसे करूँगी, जब ये बंदा यहाँ पे है, ये उठ के इसकी जगह पे आ जाता है तो क्या हो जाता है, ये फिफ्टी सेवन हो जाता है। ये डायग्राम ही गलत है। अब गलत कैसे है, ये रहा ऐसा, ये ट्वेंटी नाइन पे है, ये एटी सिक्स पे है, ठीक है। जब इन दोनों, ये जय है, ये वीरू है, जय क्या है, जय वन, जब जय टू मतलब यहाँ पे आ जाता है वीरू की जगह पे तो फिफ्टी सेवन हो जाता है। कहाँ से, लेफ़्ट से, लेफ़्ट से फिफ्टी सेवन ये कैसा हो सकता है, कैसे हो सकता है ये, जब टोटल इधर ट्वेंटी नाइन लोग ही हैं तो ये फिफ्टी सेवन हो सकता है क्या? इधर इधर इतने लोग हैं ही नहीं, इधर लोग कितने हैं, केवल उनतीस लोग ही हैं। जय उनतीसवें नंबर पे है तो जय की इस तरफ कितने लोग हो जाएंगे, केवल फिफ्टी सिक्स लोग, ए सॉरी केवल ट्वेंटी एट लोग, ट्वेंटी एट लोग हो जाएंगे केवल। तो फिफ्टी सेवन लोग इधर आ सकते हैं क्या, नहीं आ सकते। तो ये डायग्राम हमारा गलत हो गया, ठीक है। हमारा डायग्राम पहले वाला ही सही है और आंसर आ गया हमारा वन वन फोर। मैंने आप लोगों को बताया अभी basic से आप देख सकते हैं कि basic से सॉल्व करने में हमें कितनी प्रॉब्लम हुई, इतना बड़ा डायग्राम बनाना पड़ा, इतना पूरा दिमाग वेस्ट करना पड़ा हमें, ठीक है। और इसमें दो तरीके की ओवरलैप वाली भी कंडीशन हो सकती है और नॉर्मल भी हो सकती है, तो हम एग्ज़ाम में पता कैसे करेंगे। और बहुत ज़्यादा हौच पौच हो गया, टाइम इतना ज़्यादा वेस्ट हुआ हमारा। तो हमें एग्ज़ाम में ऐसा आएगा तो कभी भी सॉल्व नहीं करना, हम कभी भी ऐसे नहीं बनाएंगे, हम हमेशा बनाएंगे हमारी ट्रिक से, जिससे कि हम चुटकियों में इस क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। तो चलिए मैं आज आप लोग को अपनी ट्रिक बताती हूँ जिससे कि हम बहुत ही कम टाइम में, एक मिनट से भी कम टाइम में हम इसको सॉल्व कर लेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं ट्रिक की तरफ। सबसे पहले मैंने लिख लिया जय और वीरू दो बंदों को, ठीक है। इसका लेफ़्ट से है ट्वेंटी नाइन, इसका राइट से है एटी सिक्स। इसका जब इंटरचेंज कर दिए जय और वीरू तो ये कितना हो गया, लेफ़्ट साइड से फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी सेवन, है ना। ये कितना हो जाएगा, फिफ्टी सेवन। अब क्या हुआ, उनतीस से संतावन कैसे आया, जब ये क्या हुआ, कुछ बढ़ा होगा, उनतीस में कुछ जोड़े होंगे जब तो ये फिफ्टी सेवन हुआ। तो कितना जोड़े हम उनतीस में कि फिफ्टी सेवन आ गया। तो फिफ्टी सेवन में से जब हम ट्वेंटी नाइन को माइनस कर देंगे तो निकल जाएगा हमारा, ठीक है। और ये लेफ़्ट लेफ़्ट है तो माइनस हो जाएगा। ऐसे भी आप देख सकते हैं, सत्रह में से नौ गया आठ हो गया, पाँच में से तीन गया दो हो गया, मतलब अट्ठाईस जोड़ी तो में कितना आ गया, फिफ्टी सेवन आया, उनतीस में अट्ठाईस जोड़ी तो फिफ्टी सेवन आ गया। तो जब जय बढ़ा है तो वीरू भी बढ़ेगा किससे, ट्वेंटी एट से, ठीक है। राइट से पोजीशन थी एटी सिक्स और जब जय ट्वेंटी एट बढ़ गया तो वीरू को भी हमने ट्वेंटी एट बढ़ा दिया, तो ये कितना आ गया वन वन फोर। और यही इसकी राइट साइड से कितनी हो गई, पोजीशन हो गई वन वन फोर। तो हमारा आंसर कितना आ गया वन वन फोर, ठीक है। आप देख सकते हैं ट्रिक से मैंने कितनी आसानी से इसे सॉल्व कर दिया। और एक अगर इसमें टोटल पूछे तो हम कैसे निकालेंगे, इसमें हम करेंगे total is equal to left plus right minus one, इतना तो रहेगा, और क्या हो जाएगा प्लस माइनस डिफरेंस, ठीक है। अब ये क्या है प्लस माइनस डिफरेंस, ये वही है जब भी हमें टोटल निकालना हो, लेफ़्ट साइड से कितना था ट्वेंटी नाइन था, ट्वेंटी नाइन था और वीरू कितना था एटी सिक्स था। राइट से ये लेफ़्ट हो गया, ये राइट हो गया और ये माइनस वन हो गया। अब डिफरेंस क्या होगा, डिफरेंस वही है जो ट्वेंटी एट है हमारा, ठीक है। तो ये डिफरेंस ट्वेंटी एट का आ गया, प्लस माइनस लिखा था मैंने तो ये प्लस हुआ है तो हम इधर प्लस ले लेंगे, अगर माइनस ट्वेंटी एट रहता तो हम माइनस ट्वेंटी एट ले लेते। तो अब इसे कैसे करेंगे, ट्वेंटी वन में से क्या करेंगे हम, ट्वेंटी वन में से जब वन का माइनस हो जाएगा तो ये कितना हो जाएगा ट्वेंटी एट, और ट्वेंटी एट और ट्वेंटी एट कितना आ गया फिफ्टी सिक्स, और फिफ्टी सिक्स और एटी सिक्स कितना आ गया वन फोर टू, ठीक है। कैसे पता चला मुझे, ये मैंने ले लिया टोटल, ये उनतीस प्लस छियासी माइनस एक प्लस अट्ठाईस, ठीक है। तो इसे मैं जब एटी सिक्स लिख लूँ, इसे अट्ठाईस लिख लूँ, अट्ठाईस कहाँ से लिखूँ, उनतीस में से एक गया तो अट्ठाईस, और इसे भी अट्ठाईस लिख लूँ। अब मैं इसको ऐड कर देती हूँ, आठ और छः चौदह, चौदह और आठ बाईस की दो हासिल आई दो, आठ और दो दस, दो बारह और दो चौदह, कितना आ गया आंसर मेरा वन फोर्टी टू, ठीक है। तो ये फॉर्मूला है, आप इसे ध्यान रखिएगा। जब भी इंटरचेंज वाले हम क्वेश्चन पढ़ेंगे तो हम इसे टोटल ऐसे निकालेंगे और लेफ़्ट और राइट कैसे करेंगे, इधर इधर से लेके जो भी डिफरेंस आएगा उधर इसे ऐड या माइनस कर देंगे तो हमारा ये राइट और लेफ़्ट से निकल जाएगा, ठीक है। कल इस पे ही बेस्ड मैं एक से दो क्वेश्चन और करवाऊंगी ताकि आप लोगों को ये आसानी से समझ आ जाए, ठीक है। तो आज की क्लास हम यहाँ पे एंड अप करते हैं। Till then keep learning, keep practicing, thank you and bye bye.